हेलो एवरीवन, मैं MS Ali and you are watching Miracle Unique classes, जहां आप सीखते हो इंग्लिश हिंदी के थ्रू और वो भी बिल्कुल अलग तरीके से। आज फिर से ले आया हूं आपके लिए preposition का टेस्ट और ये है preposition Test Part 3। और आज के इस पार्ट में भी आप देखने वाले हो करीब करीब 11 सेंटेंसेस और उन 11 में आपके कितने जवाब सही होते हैं ये तो भला आपकी मेहनत बतलाएगी। आप कितना सही करते हो और कितना गलत ये तो सिर्फ और सिर्फ आप ही जानते हो, क्योंकि आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। खैर वो बात अलग है। चलो शुरू करते हैं आज का लेसन। दो वीडियो जिस पे बन चुकी हैं, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट और ये है तीसरा। आज इस पार्ट में भी 11 सेंटेंसेस होने वाले हैं preposition पे। अगर आप लोगों ने preposition वाले वीडियोस नहीं देखी हैं तो शायद आप उतने करेक्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि आज का जो preposition है उसमें कुछ ज़्यादा ही फिक्स preposition को लिए गए हैं, यानी जो फिक्स हमारे prepositions हैं उनसे ज़्यादा क्वेश्चंस लिए गए हैं। और बाकी के जो वीडियोज़ थे हमारे कल वाले या परसों वाले, यानी बीते हुए कल और बीते हुए परसों वाले जो वीडियोज़ थी वो कुछ हद तक इजी थी, कॉमन थी। लेकिन जिन लोगों ने अच्छे से तैयारी कर रखी है, जिन लोगों ने अच्छे से पढ़ाई कर रखी है, जिन लोगों ने अच्छे से याद कर लिया है, उनके लिए कोई भी वीडियो, कोई भी चीज़, कोई भी पेपर, कोई भी क्वेश्चन डिफ़िकल्ट नहीं होता, सब का सब आसान ही होता है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो चीज़ें हम नहीं जान रहे होते हैं सिर्फ वही हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड होती है, वही हमारे लिए डिफ़िकल्ट होती है। जैसे ही उस चीज़ के बारे में हम जान जाते हैं हमें लगता है कि ये तो बहुत ही आसान थी। खैर चलो शुरू करते हैं और आज भी 11 सेंटेंस है आपके पास। First question is that, are you ready? Okay, and I tell you something, आप कितना सही करते हो और कितना गलत ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपने 11 में कितने सही किए हैं। अभी तक हमारे 3-4 ऐसे, अ, स्टूडेंट्स हैं जिनके काफ़ी अच्छे, कहने का मतलब है परफॉर्मेंस हो रहे हैं। उनके नाम भी मैं लास्ट में आपको बता दूंगा अगर याद आया तो, है ना। आप कितना सही कर पाते हो देखते हैं। पहले 11 क्वेश्चन को तो झेल लो। सबसे पहला क्वेश्चन है I am short dot dot money and the options are for, to, of and off. ये है ऑफ, ये है off. Okay, your time starts from here. Okay, time's up. Correct option is off, O F, double F नहीं। ऐसा कैसे? Short, S H O R T, short एक ऐसा वर्ड है जो अपने साथ ऑफ preposition लेता है। वैसे शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब होता है नाटा या छोटा, लेकिन जैसे ही शॉर्ट के बाद ऑफ का यूज होता है वहाँ पे ये नाटा या छोटा का बोध नहीं कराता, बल्कि यहाँ पे हो जाता है कमी।
यानी अभाव। जैसे कि I am short of money, मुझे पैसों का अभाव है, मुझे पैसों की कमी है। She is short of weakness, उसे कमज़ोरी का अभाव है, कमज़ोरी की कमी है। खैर ये तो सेंटेंस मैंने बाय मिस्टेक बोल दिया है, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत था, so sorry. I am short of money, I am short of clothes, she is shorts of musical instruments, ये सब चीज़ें आ सकती है, ठीक है। चलो दूसरे वाले सेंटेंस को देखते हैं। दूसरा सेंटेंस है she fell dot dot the scooty and the options are for, to, of and off, the same options here. Okay, your times starts from here. Okay, then your time's up and correct option is here O double F, O double F. वैसे ओ डबल एफ का यूज़ बहुत ही कम होता है, ये वर्ड बहुत ही रेयर है, इसका यूज़ बहुत ही कम होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ओ डबल एफ का यूज़ कब होता है। देखो नॉर्मली आप जान लो कि ओ एफ जो होता है, ओ एफ, ऑफ, ऑफ नहीं, ये ऑफ होता है और इसका यूज का की के के सेंस में होता है, संबंध को दिखाने के लिए, या फिर और भी बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं इनकी जो कि मैं बता चुका हूँ। लेकिन ओ डबल एफ जो ऑफ है ये हमेशा और हमेशा अलगाव दिखाता है, सेपरेशन दिखाता है कि जब एक चीज़ दूसरी चीज़ से अलग हुई, एक चीज़ दूसरी चीज़ से जुदा हुई, ये सिचुएशन को दिखाता है। जरा हिंदी को देख लेते हैं, हिंदी क्या निकल रही है। She fell off the scooty, यानी वह स्कूटी से गिर गई। पहले वह स्कूटी पे थी, चला रही होगी या बैठी होगी, पहले वह स्कूटी पे थी, अब स्कूटी से गिर गई, यानी स्कूटी से गिर गई, यानी स्कूटी से अलग हो गई, जुदा हो गई, तो वो ओ डबल एफ है। और एक बात और बता दूं कि आप फ्रॉम भी लगा सकते हो यहाँ पे, जुदाई का भाव, सेपरेशन का भाव दिखाने के लिए फ्रॉम भी लगता है, तो यहाँ ओ डबल एफ के बदले हम फ्रॉम भी कर सकते हैं। आपके एग्जामिनेशन में अगर फ्रॉम भी ऑप्शन आ जाए और ऑफ भी आ जाए तो आप दोनों को मार्किंग कर लेना, क्योंकि दोनों सही है, लेकिन ज़्यादातर देखा जाए तो फ्रॉम का इस्तेमाल होता है। देखते हैं तीसरे सेंटेंस को। तीसरा सेंटेंस है he prevent me dot dot going and your options for, from, by, to. Okay, times. Okay, times up and the correct option is from. From क्यों? ये फिक्स प्रीपोजिशन का क्वेश्चन है कि प्रिवेंट हमेशा अपने बाद फ्रॉम लेता है, प्रिवेंट के बाद, अब्सटेंट के बाद हमेशा फ्रॉम ही आता है। ये तो आपको रट्टा मार कर रखना पड़ेगा, क्योंकि इंग्लिश ग्रामर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका कोई लॉजिक नहीं है, जिनका कोई रीज़न नहीं है, है ना, बस आपको रट लेना होता है। वैसे ही प्रिवेंट अपने साथ हमेशा फ्रॉम लेता है। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करते हैं, they are blind dot dot weakness and the options are to, for, with, by.
Okay dear students, your time's up and the correct option is to. To का यूज़ करते हैं। टू का यूज़ क्यों करते हैं? क्योंकि ये भी फिक्स प्रेपोजिशन का ही है। ब्लाइंड टू यानी किसी चीज़ को अनदेखी करना, किसी चीज़ से बेखबर होना, है ना, किसी चीज़ को इग्नोर कर देना, अवॉइड करना, कुछ ऐसा सेंस दिखाता है blind to. Okay, next question को देखते हैं जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है I subscribed, very easy very common question है ये। I subscribed dot dot your channel and the options here from to by on. अगर ये नहीं बता पाओगे तो फिर क्या बताओगे? It's a very common question. Okay, your time's up. Correct option is here to. आप लोग इतने सारे यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो, लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, subscribe to my channel, please subscribe to my channel. मैं नहीं कहता हूँ, वो बात अलग है, वो तो अपनी मर्जी के हिसाब से आप लोग करते हो जो भी। मैं कहता हूँ कमेंट कर देना, शेयर कर देना, ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी तो सब का सब है, सब्सक्राइब भी होना ज़रूरी है, लाइक भी होना ज़रूरी है, लेकिन कुछ अजीब सा लगता है ना, शर्म सी आ जाती है ये कहने में कि सब्सक्राइब कर देना। खैर वो आपकी मर्ज़ी है, आप खुद कर दोगे अगर आपको हमारी टैलेंट पसंद आएगी तो, हमारी काबिलियत पसंद आएगी तो। मेरे कहने और ना कहने से कुछ होने वाला थोड़े है। कहकर इज्जत करवाई जाती है क्या? नहीं नहीं नहीं, इज्जत खुद बन जाती है। ओके, तो यहाँ का जो ऑप्शन था I subscribed to your channel, यानी सब्सक्राइब्ड अपने बाद हमेशा टू लेता है, इस बात का ध्यान रखना है। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। I don't rely dot dot her and options on at up for and your time starts from here. Okay, your time's up and correct option is the first option on. Rely अपने साथ हमेशा ऑन लेता है, ये फिक्स प्रेपोजिशन का ही है। रिलाई यानी भरोसा, विश्वास, यकीन, ये हमेशा अपने साथ ऑन लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं जरा। Don't laugh, it's a very common, it's a very, क्या बोलते हैं, it's a very simple question, it's a very easy question. So ये बता पाओगे आप लोग। बीच बीच में मैं देखो होता क्या है कि बीच बीच में मैं चाहूँ तो पूरे के पूरे फिक्स प्रेपोजिशन वाले जितने डिफिकल्ट पॉइंट थे वही मैं उठा लेता, लेकिन मैंने वैसे पॉइंट क्यों नहीं उठाए हैं, मुझे पता है कि एग्जामिनेशन में किस तरह से प्रेपोजिशंस पूछे जाते हैं, मैं उसी तरीके से आपको पूछ रहा हूँ। जो जो पूछने की ज़्यादा संभावना है, पॉसिबिलिटी है, वही दे रहा हूँ, भले वो ईजी हो क्यों ना, भले वो कितना भी डिफिकल्ट क्यों ना हो, मैं वैसे ही चीज़ें ला रहा हूँ। तो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि don't laugh dot dot the poor and option at on to with.
Okay, your time's up and correct option is at. Don't laugh at the poor. Laugh अपने साथ एट लेता है, किसी पे हंसना, laugh at. Don't laugh at your brother, don't laugh at me, don't laugh at the poor, गरीबों पे मत हंसो। तो लॉफ अपने बाद एट लेता है, it's a very common. And the next question is you should beware dot dot dogs, beware dot dot dogs, and the options of double F, of single F, in and into. Okay, your time's up and correct option is here. Of, O double F, of, of, funny, of. Beware हमेशा अपने साथ ऑफ लेता है, ओ एफ, ये भी फिक्स प्रेपोजिशन का ही है। और जहाँ तहाँ आपने लिखा हुआ देखा होगा बी वेयर ऑफ पिक पॉकेट्स, जेब कतरों से सावधान, बी वेयर ऑफ डॉग्स, कुत्तों से सावधान। ओके, तो बी वेयर हमेशा अपने बाद ऑफ लेता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं जरा। You are responsible dot dot your misconduct. Misconduct बोले तो यानी वो क्या कहते हैं, दुर्व्यवहार, गलत सलूक किसी के साथ करना। तो you are responsible dot dot your misconduct and options to, for, by, in. Four options here, to, for, by, in. And the time's up. Correct option is here for. Responsible अपने साथ टू भी लेता है, रिस्पॉन्सिबल अपने साथ फॉर भी लेता है, लेकिन टू तब लेता है जब एक इंसान किसी दूसरे इंसान से जिम्मेवार है, उसके लिए दायित्व है उसका, उसके लिए वो जिम्मेदार है या जिम्मेवार है, रिस्पॉन्सिबल है तो वो टू है। लेकिन किसी एक्शन को दिखाना हो, मिसकंडक्ट हो, मिसबिहेवियर हो, एक्शन हो, सिंगिंग हो, डांसिंग हो, प्लेइंग हो, एटसेट्रा, जो भी एक्शंस हैं वो अपने साथ फॉर लेते हैं। इसीलिए हमने यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल के साथ फॉर रखा है। दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, चलो दसवें को देख लेते हैं। She is famous, it's a very common question, I think you will be able to tell it. She is famous dot dot her singing and the options here to, by, for, in. Your time starts from here. Okay, time's up and correct option is for. Famous for her singing. Famous के बाद भी preposition फॉर को फिक्स कर दिया गया है, famous for. And the last sentence is it's, it's our duty dot dot help anyone. It's our duty dot dot help anyone and the options are by, on, to, for.
And the correct answer is to, क्योंकि ड्यूटी अपने बाद टू लेता है, duty to help anyone. So dear students, dear subscriber, dear viewers, ये थे हमारे 11 क्वेश्चन। आज मुकम्मल हो गए हमारे preposition के तीन तीन test, part 1, part 2, part 3, और इन तीनों को लेकर के कुल मिलाकर 33 क्वेश्चंस हुए, 33 क्वेश्चंस हुए। और इन 33 में जिन लोगों ने 25 तक अक्वायर किया है, ऑब्टेन किया है, अचीव किया है, मैं ऐसा कल्पना करता हूँ, मेरा मतलब है ऐसा मुझे उम्मीद है कि वो लोग ठीक ठाक हो, वो लोग बेटर हो, क्योंकि 33 में 25 ला दे रहे हो तो कहने का मतलब है 33 में 25 ला दे रहे हो, जस्ट 1 मिनट। तो मैं बात कर रहा था कि कुल मिलाकर के 33 क्वेश्चन हो गए। अगर आप 33 में 25 हो तो समझो कि आपकी पढ़ाई लिखाई बिल्कुल ठीक ठाक चल रही है, आप prepositions पे अच्छे करे हुए। इसके बाद मेरा नेक्स्ट वाला चैप्टर आ रहा है ग्रामेटिकल टेंस। उससे कम से कम हर एग्जामिनेशन में, खासकर इंटरमीडिएट वाले में, कम से कम 4 से 5 क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। 5 तो निश्चित तौर पे पूछे जाएंगे, उससे ज़्यादा हो सकता है पर उससे कम नहीं होगा। सो इसके तुरंत बाद यानी कल या परसों से ही आप लोगों को ग्रामेटिकल टेंस पढ़ाने वाला हूँ, और वो ज़्यादा लंबा चौड़ा चैप्टर नहीं है, 4 या 5 दिन में ख़त्म कर दूंगा, यानी 5 दिन का चैप्टर और वो भी 5 नंबर आपके बन जाएंगे। सो इस चैनल Miracle Unique classes पे आप लोग बने रहो, क्योंकि इस पे बहुत सारी ऐसी वीडियोज आपको दी जाएंगी जो आपके सिलेबस से भी जुड़ी हुई होंगी, कुछ एक्स्ट्रा भी होंगी, कुछ प्रोनाउंसिएशन की होंगी, यानी कुछ अमेजिंग भी होंगी, कुछ सब सरप्राइजिंग भी होंगी, कुछ फैंटास्टिक भी होंगी। आपको पता होना चाहिए कि मैं हर टाइप्स के वीडियोस दिया करता हूँ। और एग्जामिनेशन की बात है, लॉकडाउन का समय चल रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ सिलेबस वाइज वीडियो भी दे दी जाए। वैसे सिलेबस वाइज मैं वीडियोज़ उतनी नहीं देता हूँ, क्योंकि सिलेबस वाइज वीडियोज़ सिर्फ स्टूडेंट्स ही देखते हैं, और मेरा प्रयास रहता है कि मैं कुछ ऐसा वीडियो बनाऊं जो कि हर लोगों को पसंद आए और हर लोगों के काम की चीज़ें हों। खैर वो बात अलग है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपने कितने सही किए हैं और आपके कितने गलत हैं ईमानदारी पूर्वक। और हो सकता है तो तीनों दिन का जोड़ करके आप मुझे बताना कि सर मेरे 33 में इतने कुल मिलाकर आए। ओके, एक बात और कि जो लोग आज अभी इसी वक्त इस वीडियो को देख रहे हो और बाकी के 2 पार्ट्स आप लोगों ने नहीं देखे, बाकी के 2 पार्ट्स ज़रूर देखना। Preposition part 18, part 19 and ये है पार्ट 20, यानी 3 टेस्ट हैं और इन तीनों टेस्ट में आपने कितना अक्वायर किया है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day and have a nice day to all.